हाई गाइज, आज हम लोग बात करने वाले हैं realme 8i के बारे में, जो कि realme 8 series का पांचवा फ़ोन होने वाला है। सो, दोस्तों, मैं एक चीज़ बताना आपको भूल गया था, अगर आप लोग चैनल में नए हो तो यार Subscribe करके बेल आइकन को हिट कर दो। Without wasting any more time चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट दोस्तों, अगर डिज़ाइन की बात करते हैं तो आपको एक बहुत ही शाइनी एंड ग्लॉसी डिज़ाइन देखने को मिल जाता है बैक साइड में। अब बात करते हैं स्पीकर ग्रिल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, यूएसबी टाइप सी और 3.5 mm जैक देखने को मिलता है। साइड में आपको वॉल्यूम रॉकर्स देखने को मिल जाता है और सिम ट्रे। और अगर बात करते हैं ऊपर की साइड में आपको कुछ नहीं देखने को मिलता और साइड में आपको एक फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाता है। अगर बात करते हैं मेमोरी स्लॉट ऑप्शंस की तो आपको डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर हम लोग बात करते हैं डिस्प्ले की तो दोस्तों आपको डिस्प्ले में जो बेजल्स और चिन्स आपको बहुत ही कम देखने को मिलते हैं और इसका जो डिस्प्ले साइज़ है वो आपको 6.6 इंचेस का फुल एचडी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है, जिसमें आपको 600 निट्स का मैक्सिमम ब्राइटनेस भी देखने को मिल जाता है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ ये स्मार्टफोन आता है। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी प्रोसेसर की, तो आपको यहाँ पे मीडियाटेक का Helio G96 processor देखने को मिल जाता है, जो कि एक 12 एन एम बेस्ड प्रोसेसर है। एंड दोस्तों अगर इसको आप लोग रियलमी 7i से कंपेयर कर सकते हो तो बहुत ही एक अच्छा खासा अपग्रेड आपको देखने को मिलता है, जिसमें आपको 120 हर्ट्ज़ का जो है रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, पीक ब्राइटनेस भी उससे ज़्यादा देखने को मिलता है। और साथ ही में मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि इस स्मार्टफोन का जो कैमरा है वो भी 50 मेगापिक्सल का है, जो कि पहली बार इंप्लीमेंट किया जा रहा है। और अगर आप लोग बात करते हो इसकी रैम और रोम तो आपको four G B, sixty four G B और six G B, one twenty eight G B का देखने को मिल जाता है। ऑलराइट दोस्तों, अब बात करते हैं इसके डाउन साइड की, तो इसमें आपको 2 मेगापिक्सल का जो एक्स्ट्रा सेंसर्स देखने को मिलता है, आई डोंट थिंक वो किसी काम के आने वाले, बिकॉज यार एक मैक्रो है और एक ब्लैक एंड वाइट है। अगर अल्ट्रा वाइड भी देते तो काम का आता। बात करते हैं फ्रंट में तो आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जिससे कि आपको डिसेंट आउटपुट देखने को मिल जाता है। अगर आप लोग खेलते हो गेम बहुत ज़्यादा तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन हो सकता है, बिकॉज इसमें आपको AnTuTu score around three lakh forty thousand का देखने को मिल जाता है, जो कि आपको एच डी में हाई सेटिंग्स पे आप लोग गेम प्ले वगैरह कर सकते हो एकदम टेंशन फ्री होके। तो यस, गेमिंग आपको यहाँ पे एक बहुत प्लस पॉइंट देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग ठीक ठाक गेमिंग आराम से इससे निकाल सकते हो। अब बात करते हैं बैटरी की, तो यार इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी भी देखने को मिल जाता है और साथ ही में 18 वाट का फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिल जाता है। सो कनेक्टिविटी की अगर बात करते हैं तो डुअल फोर जी वोल्ट के साथ वाईफाई कॉलिंग, ब्लूटूथ 5.0 या फिर 5.0 और डुअल बैंड वाईफाई भी आप लोगों को देखने को मिल जाता है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ ये स्मार्टफोन आता है। और अगर बात करते हो डिस्प्ले या फिर व्यूइंग एक्सपीरियंस, तो यार आपको बहुत ही अच्छा खासा व्यूइंग एक्सपीरियंस देखने को मिल सकता है, बिकॉज इसमें I P S L C D display आप लोगों को देखने को मिल जाता है। सो, अब बात करते हैं यार कुछ एडिशनल फीचर्स के बारे में, तो दोस्तों इसमें आपको वाइड वन एल वन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है।
जिससे कि आप लोग नेटफ्लिक्स वगैरह में एच डी कंटेंट स्ट्रीम कर सकते हो और कैमरा टू एपीआई का भी सपोर्ट मिल जाता है, जिससे कि आप लोग गूगल कैम को इंस्टॉल कर सकते हो और डिस्प्ले वगैरह सब आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ आप लोग दिमाग में रखना है, ये एक फोर जी स्मार्टफोन है, तो आप लोग लॉन्ग टर्म अगर दो साल के लिए फ़ोन वगैरह खरीदते हो तो थोड़ा सोच समझ के पिक करना। सो, दोस्तों मैंने पूरी Realme 8i की इन्फॉर्मेशन आप लोग को देने की कोशिश करी है। अगर आप लोग चैनल में नए हो तो Subscribe करके बेल आइकन को हिट कर दो। वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दो। मिलते हैं हम लोग किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there.